नमस्कार सबय लाई YouTube चैनल इंस्पायर एगरिकल्चर माँ सम्पोर लाई स्वागत छ आजको एस्रिंग खला माँ आमिले क्रिशी इंजिनियरिंग अंतरगत फाम स्ट्रक्चर सम्बन्दी सम्पोर जानकारी लियरा आयका छौं विडियो लाई अंते समगेर नुआला शुरुमा आमि जानाऊ फाम स्टेड बने गो कि हो फाम स्टेड बने को बिल्दीग्स प्लस सर्विश अरिया अबाव्ध फाम फाम स्ट्रगत रेसिदेंशियल बील्दिग, काउसेड, गोट सेड, फिल्ड इस्टोरेज इस्ट्रक्चर, कौल इस्टोरेज, पल्ट्रेज, घ अब फार्मिस्टेट बनावनुको उदेश्चे चाई के उता बन्दा, फार्मिंग फ्यामिली लाई एकमोडेशन होँच, लाविस्टक लाई शेल्टर होँच, स्टोरेज फैसिलिटी बनी होँच, और फार्म बाट के उत्पादन होँच, बन्ने उदेश्चे ले फार्मिस्टेट बनावन चाँ, फार्म बिल्डिंग्स अथाबा फार्मिस्टक्चर सरु बनावन दा इनफोटायड लेंड प्लास हाई एलिपेशन बाई को ठाउँ चूझ गरने, फार गूट डुएनेज औने फाटायल लेंड चाई को लाईगी चूझ गरने, ओर्मिस्टक्चर बनेगो ठाउँ अनुचार फार्मिस्टक्चर फार्मिस्टक्चर अरिया, तो बनेगो लेंथ पोर्षन लाई इस्ट वेस्ट पार्नेगरी राखने, बनेगो पूर्वा पोर्षन पर्नेगरी राखने, किना कि जनावारला दिन बरी मैक्सिमाम इट्चाई एक उन्जा, यदि गर्मिवा तातो ठाउमा छा बने, नर्थ साउथ पर्नेगरी राखने, ताकि दिन बरी अथवा दिवसो, क्याटल अरुलाई देराई हीट नावस, फाम इस्टेट बनाओ दा, नजी केई इस्ताई पानी को सुरत छकी छाईना, रा छाईना बने, कसरी सप्लाई गरना शाखिन छा, तो पनी सर्चन पर्छा, अनी उइन बेलोसिटी आई उने ठाउमा, ओरी परी रुखरू रोब्दा, उइन ब्रिक को कायम गर्छान, मान्चेर लाइब इस्टोक लाई पनी, शेड दिने कायम गर्छा रुखरूले, आमी ले फाम इस्टेरी डिजाइन गर्ण पर्छा, ताकी बविश्चे मां कुनी कॉम्पोनेंट थपना अथबा एक्स्टेंशन गर्णा मिलोस। फाम इस्टेर्ट का प्लान चार अटा शन, एवटा छा लिनियर प्लान, जस्मां फाम बिल्दिंग चरू एवटा लाइन मां एटाज बहरा पसे का उन्जन। इस्तो प्लान चाई सान फाम को लागी उपएकते हुन्जा, जोनियो फर्स्ट फिगर मां रहेको छा, सेकंड फिगर चा लूज कोट एड़ प्लान, एश्मां चार अटाई साइड अकपाई गरी फाम बिल्दिंग चरू राखे एको उन्जा, एश्मां अंता नचरी कना चाऊड़ा साइड मां अकपाई गरी नचा फाम बिल्दिंग लाई, अनि थर्ड फिगर छा, रेगुलर कोट एड़ प्लान, एश्मां कमपोनेंच अरू आवसेक्ता अनुशार, पॉइंट अफ यूज बाटन अजी के राखे एको उन्जा, चसले करदा, इनर्जी, टाइम, अनि लेवर मिनिमाईज करशा, एश अंतरगत, यल सेफ प्लान, यू सेफ प्लान, इसेफ प्लान परदाशन, जोनि आए फिगर मां देखे एको छा, लास्ट वान, डीसपर्श प्लान, इसमा चाए फाम बिल्डिंग्स अरू, अन प्लान होंज़न, अथावा, इसमा अरू माथी का अगिका प्लान होरू चाए इन्टरिमेक्स गरियाएको होंज़न, प्लान आमी यहां एरनू सक्छाँं, आमी ले कुणी पनी एकरिकल्चल्ण फाम् डिजाइन गरधा खरी, एवड आ कम्पोनेन्ट ले अरकु कम्पोनेन्ट ले असर नगर्नी गरेरा डिजाइन गर्णु परछा, For example, यह poultry house अथवा swine house को order ले करदा अथवा smill ले करदा खरी residential house अथवा office अर माचाई असर ना गरोश आमिले तेसरे distance मेंटेन गरेरा सपपई कुरालाई मद्दे नजर करदाई सई placing करनो परशा यह लियावड अंतरकत आमिले मेंगेट, गार्ड हाउस, फिसपोंच, अनी फार्म वे, अनी फार्म मेशनेरी, वक्सप, ग्रिन हाउस, पौल्ट्री हाउस, तेसपची, कैटल बान, स्वाइन हाउजिंग, फोर्डर फिल्ड, क्रग फिल्ड, और जाड, सबै इठाउं लाई अथवा सबी कमपोनेंट लाई देखाएको छा, फार्म को बेशिक लियावड जाएस्तों चा बनर, देखाएको मात्रे वाजो, अर्गो छा, डेरी कैटल आउजिंग, यो बनेको, काउ अथवा बफेल सेड, functional requirements फ़स्ट माँची इस्पेस, इस्पेस अंतरगत, स्ट्राटिक इस्पेस, बाइलोजिकल इस्पेस रवा सोशल इस्पेस परशन, static space बनेको cattle ले अथा जनावरले ऊबिदा अथा बसदा static अवस्त मा उदाखेर चाइनी इस्पेस हो अरपो छ भा biological space बनेको feeding exercising गरदा āशाइनी इस्पेस हो अनि social space बनेको कस्त बन– cattle अरचाई आफब आफब संग मिल्छन साथी साथी मिले ज़स्ते, एधी । लूज अखिंग सि्स्टम जबने कालो गाई चाइं कालो गाई तीरे जाना खचा, राटो गाई राटो गाई तीरे जाना खचा, एस तो खालको टेंडनेंशी होंचा, काटलगो येस्तो social mobility लागी चाहिनाई space बनेगे social special अनि total space for confined house एवटा काटलगो लागी जाई पाच मीटर स्क्वार चाहिन जा एधी loose housing चाव अने 9.1m square per cattle space चाहिन जाई अनि और कोछ फाम state को अरी परे year circulation अनि फाम बिल्डिंग वित्र वेंटिलेशन अरू, सबही रिक्वायर्मेंट अनुशार प्रवायड गरनू परचाया मिली। और्क पोइंट्स अ सेनितेशन कैटल को इस्टाल अथवाया थलाया बंजा, सजलेशांगर सभाय गरन लिलना पर्यो। स्लोप पनि मेंटेन गरन पर्यो। अनी इस्टाल को बौही माया अथवा फ्लोर माया चिक्कारॉपने सोना पर्यो। ताके पानी पने नजमोज रो क्याटल पनी नचीपलज औरको छाए इकोनमी, एसको लागी आमिले ट्राविन डिस्टान्स कम गरन पचा शके सम्मौ कुनी फाम कॉंपोनेंट लाई पोईंट आफ यूज को नजीके राखे पछी ट्राविन डिस्टान्स कम गरना शकीन छा र कोस्ट लाई पनी एसीरी गटाना शकीन छाया मुले अरको स्लाड मा नेपाल मा बहे का गाई र वहिशी का इस्तानी र उन्नत जात अरुक बारे मा दीएको छा नेपाल मा इस्तो इस्तो ब्रिड़िस का गाई वहिशी पालन शकीन छा वनने कुरा जानी रागदा रामर होंचा टाइप्स अफ डेरी केटल आउजिंग इसको तींटा टाइप्स हो ओपन एयर बान अथावा ओपन एयर आउजिंग अरको सा लूस आउजिंग अरको सा कंफाइन आउजिंग अथावा किस्टैंचिन बान उपन एर आउजिंग मा सेड उधाईना क्याटल हरू फिल्मे बस्चन, फिल्मे चर्शन अने तेही मिल्किंग गरेंचा यो चाइँ देरेने एरिया छवाने करना शाकिनचा तर अचेल सेड चाइँ कसले बनायागे होंचन तेसले यो चाइँ तेत्ती कमन चाइना ऊचेल सेड एरिया होंच अथवा कबर एरिया होंच मात्या छट चस्त र केही बाग चाइँ सेड नवय को एरिया होंच यो राइड साइड को फोटो जासते ये शरी खुला रूप मा छोड़ता खरी आफु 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 मा जनावर अर जगडा गरने क्या उना सक्षा तेसले आमले इनर को यो सिंग चाई काड़ देनु परने उन्च तला चाई डी हर्णिंग प्रसेश बनिंच रो यो सिस्टम मा डिजीज इस्प्रेड उनी चांस मैक्सिमम उन्च आमले इहां लूज आउजिंग सिस्टम को साड ब्यू अथावा सेक्षन इरना सक्षाँ यो चाई जुन छत वाला अथावा सेड वाला पोर्शन होयो आमले लूज आउजिंग सिस्टम कोतिवला अपना उन्नेता बन्दाखरी वेर देर इस सफिसेंट एरिया फोर ग्रेजिंग अनि यहां कमपोनेंट बित्र फिडिंग ट्रॉफ अनि वाटर ट्रॉफ देना सक्षाँ आमिले रिक्वार्मेंट अनुशार एरेंज गरना सक्षाँ थोर वान, कॉन्फाइंड आउजिंग सिस्टम यो चाहिं कॉबड एरिया अथवा सेड़ वायको एरिया मा इंडिविजुआल क्याटल लाई छुटा छुट्टे स्टाल मा बादर राखिये गए गउन्जा ये चुटा चुटा इंडिविजुआल ले बादर राखिदा खेरी सुपरवाईज गरना सजीले गउए फिडिंग गरना सजीले गउए अंतिश्पासी बिरामी अर लाई आइसोलेशन गरना सजीले गउए और आमिले राइट साइड मा चाहिं काव इस्टाल डाइमेंशन फर डिफरेंट ब्रिड्स बनेर दिएको छा इन अरको लेंध राउड चाहिं कते राखनी इस्टाल को बनेर दिएको होयो एदी आमी शांगा बार देखी सोरा वटा कैटल छन बने तेसले आमिले सिंगल रो मा राखन शकिन छा र एदी त्यो बान्द देरे छन बने चाहिं face out system head to head system mean cattle's head facing each other tail to tail system mean cattle's tail facing each other यो चाहिए right side को figure मा इस पस्ट दियेको छा रा इद दूबे system को चाहिए फाइदा बेफाइदा की कस्तर आएको छा यहीं दियेको छा यहीं पन्न वाला एसलाई तेस पचे आमी संग छा head to head अथा फेस इन टाइप extension बान को चाहिए side view और plan आमी ले बिविनना component अरो देखना सक्छों माथी बट्टिको चाहिए plan हो और तलती रखो चाहिए side view हो माथी को plan माँ आमी ले आठवडा install माँ cattle पालेको imagine करना सक्छों एस माँ कस्तो कॉंपोनेंट छा बंदा है एवडा चा पैसेज बीच माँ फिडिंग पैसेज छा तेस पची मेंजर शन दो इतिरा तेस पची इस्टाल शन और तेस पची दुवे इतिरा ड्रेन शन तेस पची आमेले इस सपपे कॉंपोनेंट को डिटेल माँ जाएं फेस आउट टाइप इस्टेंचियन बान माँ सपपे को रापड़ छों यो जाने टेल टो टेल अथा माँ फेस आउट टाइप इस्टेंचियन बान को थ्रेडी फेस आउट टाइप को यवड़ा टिपिकल प्लान एस्ता उन सक्छा यो बिल्डिंग को टॉप बेव एसमा लेंथ रा ब्रेथ मातर देखिन छा यह आमले दिराइक कॉंपोनेंट को इरेंजमेंट अर देखिन छा सब्य वंदा पहिला बाईरोको बाग चाएं वाल होयो यो वाल लाए आमले थ्रिडी मापन देखिन छा अनि वाल मा सानशानों इस्कौार पार्ट्स अरो दिखिये का छन कतो यह आमेले राउंड पार्ट्स बने राहन छा इने चाहें सब्य रूफ लाए दानना को लागे बनाएक जुन यो वाल अथवा गार्व छा यो माती समा फूल आइट में नजाना सक्छा आमी ले सोटेन आइट समा चाहें गार लोगाउने और तेस माती आमी जाली राहना सक्छा हूं ताकि क्याटर लाए फ्रेश एर मिलोष तेस बोशी मे क्याल को छोमा राहेगा दूइटा पैसेज छन दूइटा साइड में यो अन्यको फीडिंग एले अथवा फीडिंग पैसेज यो चाहें 1.2 मीटर वीट्थ हों जाएशको क्याटर लाए दाना अरो दिना को लागी प्रवाड़ी गरिएको बाट वायो दोवित्र छन्यो अ अनि मैन और पीट मा ला राखें छा यो चाहें फीडर को दूइटे साइड मा राखें छा अपजेट साइड मा दूइटा बीच बड़ा लेफ साइड मा अनि बीच बड़ा राइट साइड तरा यो इस्टल गाई बस निरे ठाउं जुन जाहें 1.2 पर्षेंडिको श्लोप मा राखेंचा अनि इन्य दोईटा जाएं गटर अथावा ड्रेनेज बनेंचा अलाई यो टू पॉर्शन को स्लोप मा राखेंचा जहां बाट यूरीन अथावा लिक्विड वेस्ट पीट मा जाएंचा पैपलान को माध्यम बाट आधा बाग को जाएं लेफ साड मा तेश पोशे आउंचा मेंजर अथावा फिडिंग ट्रफ एस माचें दान दीएंचा इंडिबिजुल कैटलक लागी पार्टिशन गरियेको उन्चा मेंजर मा एउटे भाग मा पालेई-पालो दाना रा पानी दीएंचा अनि पाईपको थुरुमा ड्रेन गरना सकिन छा अ अनि मेंजर को चवडाई वनेगो 0.75 देखी 0.9 मीटर समा उन्चा अनि एसको फ्रान्ट अइट 0.3 मीटर अनि बैक अइड 0.75 देखी 0.85 मीटर उन्चा दाना दीने बाग तीरा अल्ली अगलो होंजा अनि गाई बाशने तीरागो बागशने अल्ली वच होंजा इवे कशरी डिजाइन गरेएक होंजा मन्दाखरी गाईली नकुल्चने रा फिडपनी वेस्ट नवने किसेमले डिजाइन गरेएक होंजा अनी मेंजर चाइं सेमी सर्कुलर सेफ हुँझा, किन बन्दाखेरी अरु सेफ को रेक्टेंगुलर अथवा अरु सेफ को राखियो बने कोर्नर को दाना खान गार हुँझा कैटल लाई केटल को एड मोम्मेंट जुन केटल ले खादाखेरी गर चा त्यो मोम्मेंट को कम्पेटिबल सेफ बने गाई सेमी सर्कुलर सेफू अचेल मोडन फाम मा चाई यो मेंजर मा अटोमेटिक फिडिंग को फैसिलिटी उन्छा बीज मा आमीले क्रस एले मा क्रस डोर पनी राखेका छौं केई इंस्पेक्शन गर दा वा गटर मा जाम उदा अथवा वेस्ट कलेक्ट गर दाखेरी लेफ्ट साट बड़ा इंगड़ेका मा जे एकक्वे चोटी राइड साट मा निश्के दाखेरी ट्रावलिंग डिस्टान्स बड़े उन्जा तेसे एले ट्रावलिंग डिस्टान्स मिनिमाज गर्नक लागे क्रस एले अथवा क्रस प्यासेज राखेको क्रस एले मैं आमेले फील्ड इस्टोरेज इस्ट्रक्चर रा मिल्क इस्टोर राखे का छाऊं मेन कुरा किये चा बन्दा है पोइंट अफ यूज बाटर सके सम्मा नजेके उनु परो कमपोनेंट्स हरो फील्ड इस्टोर बीच मा राखे पोछी दुबेई साडे को लाखे नजेके परो अनि ट्रावलिंग डिस्टान्स गटाउन बनेगे कस्ट गटाउन बाईरा पट्टी जाएं ये स्ट्याक बनेगो टौवाय रा चॉपिंग रोम पनी राखियेको छा दुबेई साड तीरा आमरो ये प्लान बनेगो 28 काउगो लागियो आमी सागो अरको प्लान चा जसको कैपासेटी 72 काउज छा फिगर माचें क्रस एले अथावा क्रस पैसेज प्रवाइड गरियेको छाईना तरा आमीले क्रस पैसेज प्रवाइड गरन पर चा आमी कंस्ट्रक्शन डिटेल्स हरू अगिने बनेशकिम रो आमी रोय क्यक्कुरा आरू यहां शिक्दे जान चाउं मैक्सिमाम लेंथ अब्दा बन बनेगो काउज शेड को मैक्सिमाम लेंथ को लिमिटेशन कती शता बन्दा 40 मीटर सा अनि वीड्थ पनेको 10 तेखी 11 मीटर सा यह चाएं आमीले मैक्सिमामा बत रोडा गाई पालन सक्चाउं एवडा शेड में यह दि त्योबंदा धिरेक गाई अरू अथा बहिशेवर पालन चा बने आमीले धिरेक क्रस पैसेज अरू बनान परनी उन्चा अथा बाया आमीले अरको शेड पने बनानना सक्चाउं रा अरू components, floor, pillar, wall अनि gutters, drainage, stall, slope, menger यह ले पाथ अरू अनि डोर अरू यह सबको डाइमेंशन यह दिएको छा आमी यह एरनना सक्चाउं रा roof आमीले अईले इस्टिल ट्रस्ट नहीं यूजगर छाउं रा roof cover मा जाएं, asbestos cement sheets अनि clay tiles पने यूजगर न सक्चाउं clay tiles ले जाएं रामर इंसुलेशन को काम करशां अथा बाया GI sheets बने को galvanized iron sheets पने प्राइगर न सक्चाउं roofing को लागे रा अरको ancillary structure बने को supporting structure हों इस मद्दे isolation box अनि calf housing अनि bullpen portion isolation box बने को एदि कुने पनी cattle बिरा में बाये बनी isolation box चाईं जा आम लाई के बने को छा बन्दाखरी 25 गाई को लागे कमतिमा पनी एवटा isolation box चाईं जासको dimension 4 x 3.5 मीटर अनि पर्षा अनि औरको छा calf housing बने को बर्खर जन्मे का बादसावाच चे लाई चाईने आउजिंग को space अरू दिये को छा याँ अनि औरको छा bullpen बने को यो गोरू राखने ठाऊं इसको लागे आमे ले loose housing system राखने पर छा रा loose housing system माई cover अथवा side area चाई 9 x 14 मीटर रा open space चाई 18 x 13 मीटर चाई प्रवाइड करने पर छा आमे ले अनि आमेले feeding गर दाखर छें बाइर वड़ा feeding गरन पर छें ताके यो bull ले चें आमेला इंजोर ना गरोश आमे शांगा face out type अधवा tail to tail extension बान को सानो clip राएको छा यो एराउ एक्षिन कर दो अन्तमा की बन्ना चाहान चाहू बने, काउसेड अथवा कुने फाम स्ट्रक्चर मा वाएगा, सबय कंपोनेन्स अरू जुडिसियसली प्लान गर्न पर्षा, ताकी वेस्टेज कम होस, अनि मिनिमुम डिस्टान्स ट्राबल गर्न सकी होस, केटल्लाइस अजिल होस, अनि एमन एर्गोनमक्स पनी मित्थ होस, डायमेंशन शरू चाहें, ब्रीड अन्नुसार, अथावा ठाउ अन्नुसार, रिक्वार्मेंट अन्नुसार, थोरे डेवियेशन गर्ना शकें छां, आज लाई एति नहीं, फाम स्ट्रक्चर को औरको शिरिंखला लिएरे आमीं, छेरी उप पुस्तितों नेश हो, लाइक, कमेंट, सियर, सब्सक्राइब गरने वाला है, तन्यवाद,